Hello friends, welcome to GYYAN DHARA. Crux analysis में हम डिस्कस करेंगे भारत के ऐसे छह स्थानों के बारे में जिन्हें हाल ही में UNESCO की world heritage sites की टेंटेटिव या स्थायी सूची में स्थान मिला है। वीडियो में आगे हम जानेंगे कि ये छह जो स्थान हैं ये कौन-कौन से हैं और इनकी क्या-क्या विशेषताएं हैं। तो सबसे पहले हम बात करें कि हाल ही में रिसेंटली ही भारत के छह स्थानों को, छह ऐसी साइट्स हैं, उन्हें UNESCO की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की टेंटेटिव लिस्ट, अस्थायी सूची, टेंटेटिव लिस्ट में यहाँ पर रखा गया है। यदि हम UNESCO की बात कर लें, UNESCO means United Nation Educational Scientific and Cultural Organization, ये इसका फुल फॉर्म होता है, जो कि, अम, विश्व धरोहर के रूप में कई स्थानों को अपना संरक्षण प्रदान करता है वैश्विक रूप से। यहाँ पर यदि हम बात करें कि इन छह स्थानों का सबमिशन जो है ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा, यानी कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा यहाँ पर प्रस्तुत किया गया है। जो ये जो पूरा सिस्टम है, ये विभाग जो है, ये भारतीय स्मारकों के संरक्षण के बारे में बात करता है, इसके लिए जवाबदेह होता है। यदि हम world heritage sites की बात कर लें तो हाल ही में यदि हम बात करें कि संभावित इसकी सूची क्या होती है और किस प्रकार से काम करते हैं, तो UNESCO के अभी जो ऑपरेशनल गाइडलाइंस 2019 जो निकल कर आई है उसमें ये कहा गया है कि अनुसार किसी भी स्मारक स्थल या कोई भी जो स्थान है जिसे हमें इस लिस्ट में लाना है, उसके लिए सबसे पहले एक वर्ष के लिए, एक साल के लिए जो, जो है वो tentative list that is TL में रखना अनिवार्य है। उसके बाद फिर जो लास्ट जो नॉमिनेशन होता है वो उसके बाद यहाँ पर विचार किया जाता है। पहले एक, अ, साल जो है अस्थायी रूप से इसे लिस्ट में रखा जाता है, फिर उसके बाद अंतिम नामांकन का जो डोजियर होता है उसमें प्रस्तुत इसे किया जाता है। फिर एक बार यदि नॉमिनेशंस हो जाते हैं तो उसके बाद जो है उन्हें, अ, वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर, अ, में है जो इसे भेज दिया जाता है। यदि हम बात करें कि ये जो है ये विश्व सांस्कृतिक या प्राकृतिक जो विरासत है, 1972 में कन्वेंशन हुआ था, उसके माध्यम से ये जो साइट्स हैं ये अपने यूनिवर्सल जो वैल्यूज़ हैं उसके रूप में इन्हें क्या किया जाता है, नामांकित किया जाता है कि किस प्रकार से ये यूनिवर्सल रूप से अपने आप में अलग हैं, श्रेष्ठ हैं, के-, किस प्रकार से ये काम की जा रही हैं। यदि वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर, अ, की बात करें तो जो 1972 का जो कन्वेंशन हुआ था उसका ये क्या है, एक सेक्रेटरीट के रूप में यहाँ पर ये काम करता है।
यदि हम दुनिया भर के सांस्कृतिक या प्राकृतिक क्षेत्रों के बारे में बात कर लें तो ये जो है, जो दुनिया भर के यूनिवर्सल रूप से यदि हम किसी क्षेत्र के बारे में बात करें तो इन्हें तीन रूप से यहाँ पर डिवाइड किया गया। तीन टाइप से ये साइट्स जो है वो डिवाइड की गई हैं। सबसे पहले जो कल्चरल रूप से रिच रहें या फिर जो नेचुरल रूप से रहें, और थर्ड वन इज़ दोनों के ही मेल हो, इसमें मिक्स्ड हो, जिसे हम मिक्स्ड कैटेगरी में यहाँ पर रखते हैं। यदि हम कल्चरल heritage sites की बात कर लें तो इसमें जो रहेंगे वो सांस्कृतिक रूप से जो मुख्य रूप से यदि ऐतिहासिक रहे, इमारतों के बारे में बात करेगा, शहर स्थल के बारे में बात करेगा, मूर्ति कला रहेगी वहाँ पर, वहाँ की कुछ विशेष पेंटिंग्स रहेंगी, उसके हिसाब से ये डिवाइड किया जाता है। वहीं नेचुरल heritage sites की बात करें तो इन साइट्स में ऐसी साइट्स आती हैं, ऐसे स्थान आते हैं जो यदि हम देखें तो प्राकृतिक रूप से कैसे रहे, रिच रहे। यहाँ पर अलग प्रकार की एक उत्कृष्ट पारिस्थितिकी तंत्र रहे यहाँ पर, ठीक है ना, कई अलग प्रकार की प्रक्रिया हो, प्राकृतिक रूप से कुछ ऐसी घटनाएं दुर्घटनाएं हुई हो, दुर्लभ या अलग प्रकार के लुप्त प्राय जो प्रजातियां हैं या स्पीसीज हैं उसके जानवर यहाँ पर मिल रहे हों, उनका आवास हो, तो ऐसे जो स्थान हैं वो नेचुरल heritage sites की कैटेगरी में आते हैं। वहीं हम बात कर लें मिक्स्ड की, तो जो एलिमेंट्स रहेंगे बोथ नेचुरल और कल्चरल के जो भी मुख्य रहेंगे वो इसमें आ जाएंगे, दोनों रूप से यदि जो समृद्ध है तो मिक्स्ड कैटेगरी में आते हैं। यदि हम भारत की बात कर लें तो भारत की लगभग अभी थर्टी एट अड़तीस ऐसी साइट्स हैं जो विश्व धरोहर स्थल में शामिल की गई हैं, जिनमें से जो थर्टी हैं, तीस जो है वो सांस्कृतिक रूप से संपत्तियां हैं, सेवन जो है वो नेचुरल है और जो वन है वो मिक्स्ड साइट्स के रूप में यहाँ पर सम्मिलित की गई है। नए की यदि बात कर लें हम, अभी अभी जो बना है वो राजस्थान का जयपुर पूरा का पूरा जो सिटी है उसे कल्चरल में यहाँ पर रखा गया, नवीनतम जो शामिल हुआ है। यदि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ये जो है थर्टी एट यहाँ पर हमारी world heritage site है, जिसमें ताजमहल हो गया, आगरा फोर्ट हुआ, रेड फोर्ट हुआ, हुमायूं टॉम्ब हुए, ठीक है ना, खजुराहो ग्रुप्स हुआ, ठीक, आ, तो इस प्रकार से सांची के स्तूप हुए। तो टोटल यहाँ पर थर्टी एट हैं भारत में देखने को मिलती है UNESCO की साइट। अब हम इन छह नई साइट्स के बारे में जान लें जिन्हें कि टीएल टेंटेटिव लिस्ट में रखा गया है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर वो है अभी तक जो है वो 48 साइट्स हैं भारत की जिन्हें टेंटेटिव लिस्ट में अस्थायी रूप में यहाँ पर रखा गया, ठीक है ना। जो नए नियम अभी हमने पहले देखे उसके अनुसार पहले एक साल के लिए टेंटेटिव लिस्ट में रखा जाता, देन उसके बाद हमारी अगली प्रोसेस होती है, ठीक है। तो यदि हम इन छह के बारे में बात करें तो सबसे पहले हम बात करेंगे करेंगे यहाँ पर सतपुड़ा टाइगर रिजर्व, जो कि कहाँ पर सिचुएटेड है, Madhya Pradesh में स्थित है।
यहाँ पर लगभग जो है वो 26 हिमा जो यहाँ पर रेप्टाइल है 26 स्पीसीज उनकी यहाँ पर पाई जाती हैं और बयालीस, फोर्टी टू स्पीसीज के यहाँ पर घर यहाँ पर नीलगिरी एरियाज में यहाँ पर कहे जा रहे हैं। और it is the largest tiger occupied forest भी सतपुड़ा टाइगर रिजर्व है। और जो टाइगर की पॉपुलेशन भी है, बाघों की सबसे बड़ी जो आबादी है वो भी इसी टाइगर रिजर्व में रखी जा रही है, तो इसे एक लिस्ट में रखा गया। दूसरा यदि हम बात करें Ghats of Varanasi, ठीक है, वाराणसी के जो या हम कहें बनारस के जो घाट है जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित हैं, वो लगभग चौदहवीं शताब्दी के हैं, लेकिन उनका फिर से जो निर्माण है, जो रिबिल्ट है, वो अठारहवीं शताब्दी में जो मराठा डायनेस्टी के जो रूलर्स थे उनके द्वारा यहाँ पर करवाया गया था। और जो वाराणसी पूरा जो शहर है, बनारस जो पूरा शहर है, उसका हिंदू, हिंदू जो पौराणिक उनकी कथाएँ हैं उनके हिसाब से इसका विशेष महत्व है। जो हिंदू के रिचुअल्स हैं उनमें मुख्य रूप से यहाँ पर स्नान, धार्मिक जो भी उनके अनुष्ठान है उसको रूप में इसका उपयोग किया जाता है, तो इसलिए इसको भी एक लिस्ट में रखा गया है। पूरे के पूरे शहर को घाट्स हैं जो वाराणसी के, उनको रखा गया। नेक्स्ट यदि हम बात करें, फिर आता है यहाँ पर नेक्स्ट यदि हम देख पाते हैं तो हायर बेंकल कर्नाटक के जो स्थल है उनको यहाँ पर रखा गया, जो महापाषाण काल के जो स्थल हैं, megalithic sites of higher Bekal जो कि कर्नाटक में है, उनको इसमें रखा गया। ये क्या है यदि हम इनकी बात करें तो ये लगभग 2800 है ना, 2800 साल पुराना एक साइट है जिसे महापाषाण स्थल भी कहा जाता है, ठीक है ना। प्री हिस्टोरिक मेगालिथिक सेटलमेंट्स हैं यहाँ पर, पत्थरों के एक प्रकार से यहाँ पर क्या बनाया गया, निर्माण किया गया। और ये जो है ये अंत्येष्टि स्मारक के रूप में भी यहाँ पर रखे गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो है ग्रेनाइट की में कुछ कुछ संरचनाएँ हैं जो स्मारक के रूप में काम किए जा रहे हैं, जो कई प्रकार के अनुष्ठानों के रूप में भी यहाँ पर बात कर सकते हैं। ये जो स्मारक हैं ये बहुत हम कह सकते हैं प्रीसियस जो है यहाँ पर संग्रह है, इसलिए इस साइट को भी मान्यता के लिए यहाँ पर प्रस्तावित किया गया है। तो ये कुछ रिचुअल से रिलेटेड जो ब्यूरियल मॉन्यूमेंट्स हैं और ब्यूरियल जो रिचुअल्स हैं उसके अनुसार ये पूरा सेटलमेंट देखा गया, पत्थरों को एक के ऊपर एक किस प्रकार से यहाँ पर रख कर अलग-अलग आकृति यहाँ पर बनाई गई है, उसके बारे में यहाँ पर दिया जाएगा।
यदि हम नेक्स्ट बात करें तो, तो ये आता है Maratha military architecture in Maharashtra. ठीक है, महाराष्ट्र में जो मराठा की जो सैन्य कला थी, सैन्य वास्तुकला थी, उसके बारे में एक ये साइट है। यदि हम महाराष्ट्र की बात करें तो लगभग सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी में छत्रपति शिवाजी जो जब वहाँ के राजा हुआ करते थे तो उन्होंने बारह किले वहाँ बनवाए थे। यह टोटल वहाँ पर बारह किले हैं और इन किलों का नाम है, यदि हम बात करें तो शिवनेरी, रायगढ़, तोरणा, राजगढ़, ठीक है ना, सालहेर, मुल्हेर, पन्हाला, प्रतापगढ़, लोहगढ़, सिंधुदुर्ग, पद्मदुर्ग, विजयदुर्ग और कोलबा। ये सारे दुर्गों को भी इस साइट्स में इनकी वास्तुकला के अनुसार ही यहाँ पर निर्दिष्ट इनको किया गया है world heritage sites के रूप में। नेक्स्ट यदि हम बात करें Bhedaghat की, ठीक है, Bhedaghat, Lametaghat in Narmada valley, Narmada घाटी के Bhedaghat और Lametaghat जो कि Madhya Pradesh के जबलपुर शहर में स्थित है, इसे भी टेंटेटिव लिस्ट में डाला गया है। Bhedaghat जो कि भारत का ग्रैंड कैनियन भी कहा जाता है, जबलपुर जिले का वहाँ का एक शहर भी है जहाँ पर ये जो है वो सिचुएटेड है। यहाँ पर बेसिकली क्या है, यहाँ नर्मदा नदी के दोनों किनारों पर क्या है, संगमरमर की चट्टानें हैं, संगमरमर की, उसके बीच में से जो नर्मदा नदी है वो वहाँ से बह होकर बहती है। ठीक है, यहाँ पर हम देखें तो इस क्षेत्र में डायनासोर के भी कई जीवाश्म पाए गए थे। नर्मदा नदी में अपने रास्ते में संगमरमर की चट्टानों से विशेष रूप से बनाती हैं और फिर आगे चलकर ये सक्रिय हो जाती हैं, नैरो हो जाती हैं और आगे चलकर एक ये झरने के रूप में गिरती हैं। तो ये जो झरना है इस वजह से यहाँ पर धुएँ जैसा जो पानी गिरता है वो धुएँ जैसा दिखाई देता है, तो इसलिए इसे भी एक साइट के रूप में देखा गया और इसे जो Bhedaghat इसे धुआंधार जलप्रपात भी यहाँ पर कहा जाता है। नेक्स्ट यदि हम छठवें और लास्ट की बात कर लें, कौन सा यहाँ पर नॉमिनेशन भेजा गया है, तो सब ये है Temples of Kanchipur, जो कि कहाँ पर स्थित है, Tamil Nadu में स्थित है। यदि हम कांचीपुरम पूरे शहर की बात कर लें तो ये जो शहर है अपनी आध्यात्मिकता, स्पिरिचुअलिटी, पीस और रेशम सिल्क के लिए यहाँ पर माना जाता है, जाना जाता है। वहीं पर यदि हम देखें तो ये वेगावती नदी के बैंक, बैंक ऑफ वेगावती के पर ये सिचुएटेड है, ठीक है। और ये जो ऐतिहासिक एक जो नगरी है, यहाँ पर लगभग कितने थे, एक हज़ार मंदिर उस समय पर थे, लेकिन अब हालांकि यहाँ पर एक सौ छब्बीस मंदिर ही बचे हुए हैं अभी अपने जो मूल रूप में है, जिसमें से भी यदि हम बात कर लें जो वन, वन ज़ीरो एट जो टेम्पल्स हैं वो लॉर्ड शिवा को यहाँ पर डेडिकेटेड हैं, और यदि एटीन जो टेम्पल्स की बात कर लें तो वो लॉर्ड वैष्णवा को यहाँ पर, विष्णु जी यदि हम कहें तो उनको यहाँ पर डेडिकेटेड है।
ठीक है, तो इसे भी एक साइट के रूप में रखा गया है। और यदि हम कांचीपुरम की बात कर लें तो ये पांडवा पल्लवा डायनेस्टी की एक रिच लेगेसी को यहाँ पर दर्शाता हुआ। ठीक है, साथ ही साथ यहाँ पर छठवीं से जो सिक्स सिक्स सेवेंथ सेंचुरीज हैं उनकी जो द्रविडियन शैली है, द्रविड़ शैली जो भारत का एक अच्छा उदाहरण है किसकी स्थापत्य कला का, तो इन मंदिरों में वो यहाँ पर देखने को मिलता है। तो इसके संरक्षण के लिए, इसको एक वैश्विक धरोहर के रूप में दर्शाने के लिए भी भारत द्वारा इसे एक टेंटेटिव लिस्ट में डाला गया। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आप हमें Facebook पर भी ज्वाइन कर सकते हैं और साथ ही साथ Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। So please like the video and subscribe the channel and keep learning.